चीन, ईरान, साउथ कोरिया और इटली जैसे देश कोरोना वायरस से लड़ रहे हैं और हम अपने ही वायरस से। चीन का तो पता नहीं, हमारा हमारे खुद का बनाया हुआ है। मुझे लगता है कोरोना हम तक पहुंच ही नहीं सकता। शायद कोरोना आने तक हम बचे ही ना, क्योंकि पहले ही हम एक दूसरे को मार रहे हैं। जैसा मैंने पिछली वीडियो में बताया था, कोरोना वायरस चाइना के बाद अब ईरान में आतंक मचा रहा है। एक आतंक पिछले 3-4 दिनों में दिल्ली में भी देखने को मिला था, जहां ईरान में कोरोना से 26 लोगों की मौत हो चुकी है, वहीं दिल्ली वायलेंस में 38 लोग अपनी जान गंवा बैठे हैं। क्या उन मरे हुए लोगों को पता है कि वो हिंदू थे या फिर मुसलमान? दोस्तों, मैं आप सबसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करती हूँ, ये सारी की सारी हिंसा पॉलिटिकली मोटिवेटेड होती है। प्लीज प्लीज आप अपने अंदर की इंसानियत को मत मरने दीजिए। मानव धर्म से बड़ा कोई धर्म नहीं होता। शांति बनाए रखिए और प्यार से रहिए। अब बात कर लेते हैं कोरोना वायरस की। जब World Health Organization ने ग्लोबल Health इमरजेंसी डिक्लेयर की थी, तब WHO ने यही चिंता जताई थी कि विकसित और समृद्ध देश जैसे कि चाइना, अमेरिका तो इस वायरस से लड़ लेंगे, लेकिन किसी कमजोर मुल्क पहुंचकर ये तबाही मचा देगा। और अब यही बात सही साबित हो रही है। ये रहस्यमय वायरस इतना घातक है कि ईरान के पार्लियामेंट में भी दस्तक दे चुका है। ईरान के प्रेसिडेंट से अगली सीट पर बैठने वाली ईरान की वाइस प्रेसिडेंट हसन रूहानी भी इस वायरस की चपेट में आ गई हैं। ईरान के 8 पार्लियामेंट मेंबर्स कोरोना वायरस से पॉजिटिव पाए गए हैं। ईरान के Health मिनिस्टर जो मीडिया में कोरोना वायरस को लेकर ब्रीफ करने आए थे, वो खुद वायरस से इन्फेक्टेड पाए गए हैं। इस वक्त चाइना के बाद ईरान में कोरोना वायरस के सबसे ज्यादा लोगों की मौत हो रही है। दोस्तों, अगर मेरी research based, verified and reliable informational video से आपको कुछ नया सीखने को मिला हो तो प्लीज अभी के अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नहीं तो फिर बाद में आप भूल जाओगे। अब बात कर लेते हैं कि ईरान में फैल रहा कोरोना वायरस चाइना से भी खतरनाक क्यों है। ईरान में अभी तक कोरोना वायरस के 245 केस सामने आए हैं और 26 लोगों के इस वायरस से ईरान में मौत हो गई है। ईरान में कोरोना वायरस का मोर्टेलिटी रेट बताता है कि चाइना से ज्यादा गंभीर स्थिति इस वक्त ईरान में बनी हुई है। मोर्टेलिटी रेट मतलब इस वायरस से इन्फेक्टेड 100 लोगों में से कितने लोगों की मौत हो गई है। चाइना में कोरोना वायरस का मोर्टेलिटी रेट है 3.5% और वहीं ईरान में इसका मोर्टेलिटी रेट है 11%। 11% का मतलब है ईरान में हर 100 लोग जो इस वायरस से ग्रस्त हैं उनमें से 11 लोग मर जाते हैं। चाइना से लगभग 4 गुना ज्यादा। अब बात करते हैं कि ये कोरोना वायरस ईरान पहुंचा कैसे। जैसा कि आपको पता है किस तरह इस वायरस ने चाइना को अपने घुटने टेकने पे मजबूर कर दिया।
corona के इसी प्रकोप को देखते हुए लगभग दुनिया के सभी देशों ने चाइना से आने जाने वाली सभी फ्लाइट्स को कैंसिल कर दिया। ईरान ने भी ये सब एहतियात बरते, लेकिन इसके बावजूद भी ईरान और चाइना के बीच फ्लाइट चलने की खबर आई। पिछले हफ्ते तक ईरान काफी कॉन्फिडेंट था और कहता रहा कि हमारे यहाँ कोरोना वायरस का कोई भी इन्फेक्शन नहीं है। लेकिन 19 फरवरी को जब दो लोगों की मरने की खबर आई तो ईरान को इसकी सीरियसनेस समझ आई। इस वक्त ईरान की कैपिटल तेहरान से लगभग 150 किलोमीटर दूर कुआम शहर कोरोना का एपिसेंटर बना हुआ है। लेकिन लोगों का मानना है कि रियल में मरने वालों की संख्या कहीं ज्यादा है और ईरान सरकार पर भी चीन सरकार की तरह आंकड़े छुपाने का इल्जाम लगाया गया। बाद में ईरान के deputy health minister state television पर सफाई देने आए, कहा कि अगर मरने वालों की संख्या उनके बताए से एक भी ज्यादा है तो वो इस्तीफा दे देंगे। जब वे प्रेस को एड्रेस कर रहे थे तो वे बार बार खांस रहे थे और उनको पसीना आ रहा था। यही तो कोरोना वायरस के लक्षण हैं। और इत्तेफाक देखिए कि जब वो ये सफाई दे रहे थे उस वक्त वे खुद कोरोना वायरस के इन्फेक्शन का शिकार थे। ये बात उन्होंने अगले दिन सोशल मीडिया पे वीडियो डालकर बताई। ईरान के Health मिनिस्टर का कहना है कि ये संक्रमण कुआम के एक व्यापारी से फैला है जो पिछले एक महीने में चाइना कई बार ट्रैवल कर चुका था। इस व्यक्ति की इस वायरस से मृत्यु हो चुकी है। अब देखते हैं कि क्यों ईरान की गवर्नमेंट के इस स्थिति को लेकर पसीने छूटे हुए हैं। सच बात यह है कि ईरान में कई धार्मिक साइट्स हैं जहां पर हर साल लाखों तीर्थयात्री पहुंचते हैं। कुआम शहर के शिया धार्मिक स्थल अभी भी खुले हुए हैं और इन जगहों पे कई लोग इकट्ठे हो रहे हैं। यहाँ पे कोरोना वायरस फैलने का बहुत ज्यादा खतरा है, पर सरकार इन्हें बंद क्यों नहीं कर रही? सरकार को शायद ये डर है कि इन जगहों को बंद करने से कट्टरपंथी मौलवी नाराज हो सकते हैं। धर्म से जुड़े मामले ज्यादातर सेंसिटिव ही होते हैं। अपने ही देश की हालत देख लीजिए। आपका क्या विचार है? वक्त आने पे भारत सरकार कड़े कदम उठा पाएगी? ईरान दूसरी गलती ये कर रहा है कि ईरान ने अभी तक किसी भी शहर को क्वारंटाइन तक नहीं किया है। लोगों को घरों में ही रहने को नहीं बोला गया है। स्कूल, ऑफिस और मार्केट्स अभी भी खुली हुई हैं। इसलिए भी ईरान में कोरोना ज्यादा तेजी से फैल रहा है। ईरान के पास चाइना जैसे इतने कम समय पे मल्टी स्टोरी हॉस्पिटल बनाने के लिए संसाधन भी उपलब्ध नहीं है। साथ ही मेडिकल इक्विपमेंट, मास्क और हैंड सैनिटाइजर्स की भी कमी है। भारत सरकार के लिए कोरोना को अपने देश में घुसने से बचाने का चैलेंज और भी बढ़ गया है। डर ये है कि ये ईरान से अफगानिस्तान और पाकिस्तान से होते हुए इंडिया ना पहुंच जाए। आपको क्या लगता है, भारत कोरोना से लड़ने के लिए तैयार है? कमेंट करके जरूर बताएं। और क्या आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है? कर लो ना यार। और हाँ, घंटी भी बजा देना ताकि जब भी मैं लाइव आऊं आपको पता चल जाए।